हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Dr. Krupa और आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल पे। तो आज के ये इस वीडियो में अगर आप लोगों की हड्डियां या फिर आपको जोड़ों में दर्द होता है, बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है आपकी हड्डियां और बहुत ही इजीली ब्रेकेबल है आपकी हड्डियां और साथ ही में बार बार आप लोगों को फ्रैक्चर्स हो रहे हैं, आपके बॉडी में कैल्शियम की कमी है, तो आज का ये वीडियो आप लोगों को ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि आज मैं ये वीडियो में आप लोगों को होम्योपैथी की बहुत ही एक अच्छी कैल्शियम सप्लीमेंट्स की मेडिसिन के बारे में मैं आप लोगों को आगे बताने वाली हूँ। तो आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है, तो एंड तक बने रहिए आप सभी लोग मेरे साथ ये वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो कैल्शियम मजबूत हड्डियों के लिए बहुत ही एसेंशियल होता है और हमारे बोन हेल्थ के लिए कैल्शियम जो है वो बहुत ही एक अच्छा सा न्यूट्रिएंट है और साथ ही साथ कैल्शियम जो है वो एक नेसेसरी मिनरल भी है। और हमारे बॉडी में 99% कैल्शियम जो है वो हमारे हड्डियों में और हमारे दांतों में होता है। हमारे शरीर में कैल्शियम जो है वो प्रोड्यूस नहीं होता है, मतलब कि हमारे शरीर में कैल्शियम जो है वो बनता नहीं है। इसीलिए हम जो डाइट डेली लेते हैं उसमें बहुत ही ज़रूरी है कि हमें इनफ अमाउंट में कैल्शियम जो है उसमें प्रेजेंट। तो जब हमारी बॉडी को डाइट में से अगर प्रॉपर कैल्शियम डेली नहीं मिलता है तो हमारी बॉडी जो है वो डेली हम लोगों को जितनी कैल्शियम की रिक्वायरमेंट रहती है तो वो क्या करता है कि हमारे बोन्स मतलब कि हमारे हड्डियों में से वो कैल्शियम को हमारी बॉडी जो है वो ले लेती है। अगर आप अगर आपको लंबे समय से ऐसा हो रहा है तो धीरे धीरे करके आपकी जो हड्डियां है वो कमज़ोर होने लगती है। स्पेशली अगर फीमेल्स में अगर देखा जाए तो मेनोपॉज के बाद ऑस्टियोपोरोसिस होता है, रिकेट्स होता है और आपकी हड्डियां जो है वो कमज़ोर होने लगती है, तो आपको joint pain, knee joint pain जो है वो स्टार्ट हो जाता है। तो ये सभी अलग अलग प्रकार के आप लोगों को हड्डियों से रिलेटेड कंप्लेन आपकी स्टार्ट होने लगती है। तो हमारे बॉडी में डेली हमें कितनी रिक्वायरमेंट रहती है कैल्शियम की, तो अप्रोक्सीमेटली अगर देखा जाए तो हमें थाउजेंड से लेके ट्वेल्व हंड्रेड मिलीग्राम पर डे हमारे बॉडी को कैल्शियम की रिक्वायरमेंट हो रहती है। और वो डिफरेंट डिफरेंट एज और सेक्स के हिसाब से अगर हम देखें तो थोड़ा सा उसमें से हमें वेरिएशन देखने को मिलता है, लेकिन अगर हम अप्रोक्सीमेट अगर देखें तो इतना हमें कैल्शियम की हमारे बॉडी को डेली रिक्वायरमेंट रहती है। तो अगर हम सोर्सेज की बात करें हम कैल्शियम की, तो food is the best source of the calcium. अगर हम डाइट में ही अगर हम कैल्शियम ले लें तो वो कैल्शियम का सबसे अच्छा सोर्स होता है। तो उसमें सबसे पहला आता है तो वो है डेयरी प्रोडक्ट। तो डेयरी प्रोडक्ट जो होती है उसमें हाई अमाउंट में कैल्शियम जो है वो प्रेजेंट रहता है।
तो स्पेशली उसमें सबसे पहले आता है तो वो है मिल्क। तो अगर आप लोग daily one glass of milk अगर आपके डाइट में आप शामिल करते हैं कभी भी डे टाइम में या फिर नाइट टाइम में, तो आप लोगों को कैल्शियम की कभी भी कमी नहीं रहेगी। और साथ ही में अगर आप लोग डेयरी प्रोडक्ट यानी कि अगर आप लोग थोड़ा चीज़ खाते हैं, पनीर लेते हैं आपके डाइट में, तो ये सभी चीज़ें भी आप लोग साथ में अगर इंक्लूड करते हैं आपके डाइट में, तो धीरे धीरे करके आपके कैल्शियम की जो कमी है आपके बॉडी में वो कम हो जाती है। उसके बाद अगर हम बात करें स्पेशली वेजिटेबल्स की, तो वेजिटेबल्स में जो स्पिनच है, पालक है, ब्रोकलीज है, टमाटर है, तो ये सभी वेजिटेबल्स में हमें कैल्शियम जो है वो सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। तो ये सभी वेजिटेबल्स को भी आपको आपके डेली डाइट में आपको उसको ऐड करना चाहिए। साथ ही में अगर आप ड्राई फ्रूट्स की अगर हम बात करें तो आलमंड्स है, तो आलमंड्स में बेस्ट कैल्शियम का सोर्स रहता है। और साथ ही में डेट्स, डेट्स में भी high rich of the calcium रहता है, तो डेट्स भी आप लोग डेली खा सकते हैं। नेक्स्ट कैल्शियम का सोर्स वो है सोयाबीन। तो सोयाबीन आजकल तो हर अलग अलग फॉर्म में अवेलेबल है। अगर आप चाहे तो रोस्टेड सोयाबीन ले सकते हैं, फिर सोयाबीन का पनीर यूज़ कर सकते हैं, सोयाबीन का मिल्क आता है वो आप यूज़ कर सकते हैं, फिर टोफू जो है वो भी best source of the calcium है, तो वो भी आप लोग आपके डाइट में आप उसको इंक्लूड कर सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें हो गई वेजिटेरियन के लिए। अगर आप नॉन वेजिटेरियन है तो आपको आपके डाइट में फिश जरूर ऐड करना चाहिए, क्योंकि फिश जो है वो हाई रिच कैल्शियम होता है। और साथ ही में अगर आप लोग एग्स खाना पसंद करते हैं तो एग्स भी एग्स में भी आप लोगों को कैल्शियम अच्छी मात्रा में मिल जाता है। तो ये सभी अलग अलग कैल्शियम के सोर्सेस है। और अब फ्रूट्स से अगर बात करें तो फ्रूट्स में स्पेशली आप लोगों को ऑरेंज खाना चाहिए। स्पेशली जो 40 प्लस वुमन है वो लोगों को तो डेली ऑरेंज खाना चाहिए, because 40 के बाद जो मेनोपॉज एज जो है वो स्टार्ट हो जाती है, तो उनके बॉडी में कैल्शियम की कमी जो है वो स्टार्ट होना शुरू हो जाता है। तो ऑरेंज जो है उसमें हाई मात्रा में आप लोगों को कैल्शियम और विटामिन डी दोनों मिल जाता है। तो फ्रूट्स में ऑरेंज is best है। और साथ ही में अंजीर, अंजीर भी उसमें भी आप लोगों को अच्छा सा कैल्शियम मिल जाता है। तो ये सभी बात हो गई सोर्सेज की। तो अभी हम बात करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। तो ये बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है जिसका नाम है calcarea Phos 6X। आप चाहे तो उसकी पिक्चर मैं यहाँ पे स्क्रीन पे लगा दूंगी, आप अच्छी तरह से देख लीजिए ये मेडिसिन को, क्योंकि ये मेडिसिन की बहुत ही ज्यादा फायदे हैं। स्पेशली इट्स मेनली उसका फंक्शन जो है वो क्या है कि वो सेल्स के, न्यू सेल्स के फॉर्मेशन में वो हेल्प करती है। और साथ ही में it's mainly use for the teeth and bones development. तो तो अगर कोई आपके घर में वन ईयर से कम एज का बच्चा है आपके घर में, तो उसके टीथ फॉर्मेशन के लिए भी आप लोग ये मेडिसिन का अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हो, उसमें आप लोगों को भी बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। और साथ ही में जो लोगों को जोड़ों में दर्द है, आपके जोड़ों में दर्द है तो उसके मसल्स जो है वो स्टिफ हो गए हैं, आपको इधर से इधर थोड़ा सा मूवमेंट करने में भी आप लोगों को परेशानी हो रही है, आपको पेन हो रहा है आपके जोड़ों में, तो वो लोगों के लिए तो ये calcarea Phos 6X जो है सबसे बेस्ट मेडिसिन है। इससे आप लोगों को ज़रूर अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और साथ ही में वो ये आपकी हड्डियाँ को मजबूत बनाने में भी ये आपकी हेल्प करती है। तो जैसे ही आप लोगों को फीमेल्स में अगर बात करें तो जैसे ही मेनोपॉज एज स्टार्ट हो जाती है तो आप लोगों को डॉक्टर calcium supplement ज़रूर प्रिस्क्राइब करते हैं। तो आप लोग ये calcarea Phos 6X ये होम्योपैथिक मेडिसिन जो है ये आप डेली आप चाहे तो सिक्स मंथ वन ईयर तक आप रेगुलरली आप उसको ले सकते हो विथआउट एनी साइड इफेक्ट्स। तो ये मेडिसिन की कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं है। अगर आप लोग मॉडर्न मेडिसिन यानी कि एलोपैथिक मेडिसिन आप कैल्शियम सप्लीमेंट्स लेते हो तो उससे ये मेडिसिन कई गुना ज़्यादा बेटर है और ये मेडिसिन आपको रिजल्ट्स भी अच्छा देगी और साथ ही में इसकी कोई भी साइड इफेक्ट्स भी नहीं है। तो जो लोगों को जोड़ों के दर्द के रिलेटेड या फिर जो लोगों की हड्डियाँ कमज़ोर है तो वो सभी लोग ये मेडिसिन का ज़रूर यूज़ करें और आप लोग चाहे तो उसको डेली कंटिन्यूस भी आप लोग इसका यूज़ कर सकते हो। अभी हम बात कर लेते हैं उसके डोजेज की। तो डोजेज में अगर आप लोगों को छोटे बच्चों को आप लोग अगर टीथ फॉर्मेशन के लिए आप लोग देते हो तो छोटे बच्चों को टू टू टेबलेट्स आप लोगों को Twice a Day देनी है। दिन में दो बार टू टू टेबलेट्स आप लोगों को देनी है। और ये जो टेबलेट है वो माउथ डिजोल्विंग टेबलेट है, तो सिर्फ ये टेबलेट को आपको टंग के ऊपर रख देनी है तो वो अपने आप ही डिजोल्व हो जाएगी, आपको इसको वाटर के साथ लेने की ज़रूरत नहीं है। और अगर कोई बड़े Adults लोग जोड़ों के दर्द के लिए या फिर हड्डियों के लिए कोई मेडिसिन ले रहे हैं तो आप लोगों को फोर फोर टेबलेट दिन में तीन बार लेनी है, सुबह, दोपहर और रात को। ऐसे तीन बार फोर फोर टेबलेट आप लोगों को टंग के ऊपर रख देनी है तो वो अपने आप ही वो डिजोल्व हो जाएगी, क्योंकि ये माउथ दिखते हैं। तो ये था मेरा आज का छोटा सा video on the calcium deficiency के ऊपर। तो I hope you guys enjoy this video. अगर आप लोगों को ये मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो please give one thumbs up और हो सके इतना ज़्यादा आप उसको आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करें। और please don't forget to subscribe to my channel. So I will meet you all in my next video. Thank you for watching.